Hey students, welcome to Excel tuition. Excel tuition में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सहायक क्रियाओं की पहचान और सार्थक वाक्य में प्रयोग कैसे किया जाता है। तो चलो शुरू करें। निम्नलिखित वाक्यों में प्रयुक्त सहायक क्रियाएं पहचानिए। फर्स्ट, पर्यटक लिखित चेतावनी को अनदेखा कर सागर में कूद पड़ते हैं। जो मुख्य क्रिया के साथ आती है वो सहायक क्रिया। कूदना मुख्य क्रिया हुई और इस वाक्य में पढ़ना यह सहायक क्रिया है। सेकंड, अनाथ लड़के के भाग्य जाग उठे। उठना ये सहायक क्रिया है। मगन सिंह बाहर निकल आया। आया मतलब आना, ये सहायक क्रिया और निकलना मुख्य क्रिया। इस तरह की चेतावनी लगातार दी जाती है। जाना सहायक क्रिया है। जवान पहाड़ी पर चढ़ने लगे। लगे मतलब लगना, ये सहायक क्रिया है। सभी दुकानें बंद हो चुकी थी। चुकना सहायक क्रिया। नारद जी ने सारा दफ्तर छान डाला। डालना ये सहायक क्रिया है। हमें दूसरों का धन नहीं हड़पना चाहिए। चाहना ये सहायक क्रिया है। वह अपने भाई को मार बैठा। मारना मुख्य क्रिया और बैठना सहायक क्रिया। आप सुबह जल्दी उठा कीजिए। करना सहायक क्रिया। वह रात भर सो सका। सकना सहायक क्रिया। वह मैच में नहीं खेल पाया। पाना सहायक क्रिया। माँ ने बच्चे को थपथपाकर सुला दिया। देना सहायक क्रिया। मैंने अपने मित्र को अपने घर पर बुला लिया। लेना ये सहायक क्रिया है। बच्चा रात भर रोता रहा। रहना ये सहायक क्रिया है। अब देखते हैं सहायक क्रियाओं का वाक्य में उपयोग कैसे करते हैं। निम्नलिखित क्रियाओं का सार्थक वाक्यों में सहायक क्रिया के रूप में प्रयोग कीजिए। होना वाक्य है, अहमदू घर लौट रहा होगा। बैठना, वह मुर्गी को मार बैठा। सकना, वह पूरे मैच में एक भी गोल नहीं कर सका। रहना, वह दिन भर अभ्यास करता रहा। पाना, मैं आज स्कूल नहीं जा पाया। पढ़ना, आज उसे भूखे पेट ही सोना पड़ा। करना, आप ज़्यादा बातें मत किया कीजिए।
देना, उसने मेरी सारी मेहनत पर पानी फेर दिया। लेना, चपरासी ने डंडा उठा लिया। जाना, वह तेज़ी से भाग गया। लगना, बालक बिलख बिलख कर रोने लगा। चाहना, हमें गलत काम नहीं करना चाहिए। चुकना, गाड़ी स्टेशन से जा चुकी थी। आना, वह घर लौट आया। डालना, बिल्ली ने चूहे को मार डाला। Thanks for watching.